नमस्कार दोस्तों and welcome back to your own channel. So दोस्तों, आज की मार्केट बहुत ज़्यादा अनएक्सपेक्टेड मूव के साथ ऊपर जाके बंद हुई है। आज की जो हमने रैली देखी है गाइस, वो रैली बिल्कुल अनएक्सपेक्टेड थी और अपने प्रीवियस हाई को यानी कि प्रीवियस स्विंग हाई को तोड़ के ऊपर चली गई है। सो गाइस, अब हम देख रहे हैं कि यहाँ पर एक ट्रेंड रिवर्सल शो कर रहा है या नहीं शो कर रहा, उसके बारे में हम चार्ट्स में जाके स्टडी करेंगे और देखेंगे कि मार्केट में और ज़्यादा अपमूव है कि नहीं है। गाइस, उससे पहले हम लोग देखते हैं कि आज हमें कौन से ट्रेड्स लिए थे और उनकी परफॉर्मेंस कैसी रही। सो गाइस, आप देख सकते हैं ये फर्स्ट ऑफ जून में आज हम लोगों ने आपको STOCKS दिए थे Sun Pharma, Chola finance, NMDC, Vedanta and SBI life. So guys, आज हम लोग बिल्कुल भी ट्रेड नहीं ले पाए। आज मैं पर्सनली खुद ट्रेड नहीं ले पाया। मैंने अपने जो पेड क्लाइंट्स हैं उन लोगों को भी आखिरी में एक गोदरेज प्रॉपर्टीज बाय करवाया था जिसका टारगेट हिट हो गया था। और अपने Telegram Channel पे भी आज कोई कॉल्स नहीं प्रोवाइड कराई क्योंकि जो हम पहले से ही STOCKS आइडेंटिफाई करके रखते हैं गाइस, उसी के बेसिस में हम आप लोगों को कल प्रोवाइड कराते हैं जो भी हमारा एनालिसिस होता है। हमारा एनालिसिस बुलिश था, आप लोगों को दिख रहा होगा और हमने आप लोगों को बताया भी था बुलिश थी मार्केट, बट एग्जैक्ट हमारे टारगेट के ऊपर ही खुली थी। हमारा निफ्टी, bank nifty के सबके टारगेट्स ऊपर ही खुले थे, सो हम लोग कोई भी ट्रेड नहीं ले पाए। पर्टिकुलरली हम कोई भी STOCKS में ट्रेड नहीं ले पाए जिनकी भी हमने एनालिसिस कर रखी थी। अब गाइस कोई बात नहीं, आज हम लोग ट्रेड नहीं ले पाए बट हमारे पेड क्लाइंट्स ने एक कॉल ले लिया था, उन्हें फ़ायदा हो गया था। अब गाइस हम बढ़ते हैं कि कल कौन से STOCKS में ट्रेड करना है, जिसमें आप देख सकते हैं HDFC LIFE, DLF, JSW STEEL, BATA INDIA and TCS है। चार बाई के हैं, एक सेल के हैं। अब हम बढ़ते हैं अपने STOCKS की तरफ। उससे पहले मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, अगर आप अभी तक मेरे Telegram Channel पे ज्वाइन नहीं हुए हैं तो आप लोग ज्वाइन हो सकते हैं। यहाँ पर Telegram Channel का लिंक प्रोवाइडेड है, फर्स्ट इन्वेस्टमेंट हमारे Telegram Channel का नाम है। यहाँ आपको मार्केट पे लाइव सपोर्ट्स प्रोवाइड होते हैं, जो भी आपको हमें पर्टिकुलर ट्रेड्स दिखता है हम आप लोगों के साथ शेयर करते हैं, तो यहाँ पर आप लोग ज्वाइन हो सकते हैं। गाइस उसी के साथ अगर आप थोड़ा बहुत लर्निंग का कंसेप्ट भी सीखना चाहते हैं या फिर आप लोग मार्केट से रिलेटेड कोई नए फैक्ट सीखना चाहते हैं तो आप हमें इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। हमारा इंस्टाग्राम का हैंडल है फर्स्ट अंडरस्कोर इन्वेस्टमेंट। यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑलरेडी 600-700 लोग ज्वाइन हो सक हो चुके हैं और उन लोगों को भी फ़ायदा मिल रहा है। सो गाइस हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट स्टॉक की तरफ। सो आप लोग देख सकते हैं कि HDFC LIFE buy sell करने की सलाह दी जाएगी। 514 के नीचे शॉर्ट करना है, 510, 506 तक के टारगेट्स हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं। DLF is buy above 153, target is 156 and 158. Stop loss you have to maintain is guys 150. Third is JSW STEEL, buy at CMP, you can buy at CMP only, uh, at 194. Target is 196, 199 and the stop loss you have to maintain is 191.5.
BATA INDIA buy above thirty ninety, thirty ninety seven, fourteen zero five is the target I expect, and the stop loss you have to maintain is 1381. Last stock is you have to buy is, uh, at TCS, uh, at same CPMP, CMP 2055, 2066 is the target and you have to maintain the stop loss at 2032. So guys, अब हम लोग चार्ट्स की तरफ बढ़ते हैं और चार्ट्स में स्टडी करेंगे कि इन पर्टिकुलर STOCKS को हम लोगों ने आप लोगों को क्यों दिया है और क्यों आप लोग कल इन्हें ट्रेड कर सकते हैं। प्लस हम लोग निफ्टी bank nifty की भी एनालिसिस करेंगे। उससे पहले आप लोगों को मैं एक डिस्क्लेमर देना चाहूँगा कि कल आप लोग बहुत कॉशियसली ही ट्रेड करिएगा, क्योंकि कल हमें एक ट्रेंड रिवर्सल का सिग्नल मिल सकता है। प्रोबेबली हो सकता है कि कल शायद वहाँ से अगर कल मार्केट अप मूव जाती है तो ट्रेंड रिवर्सल अब बुलिश ही हो जाए, या फिर अगर कल मार्केट एक गैप डाउन ओपन होकर नीचे जाती है सो गाइज वहाँ पर एक ट्रेंड रिवर्सल दोबारा चेंज हो सकता है। सो कल की मार्केट को हमें कॉशियसली ट्रेड करना है, तभी मैंने आप लोगों को बाय के लिए दिए हैं, क्योंकि आज मार्केट पे बहुत ज़्यादा बुलिश मूवमेंट थी और जो ज़्यादातर STOCKS थे अपने ब्रेकआउट लेवल पे थे और ब्रेकआउट भी दे चुके हैं, तो इसीलिए आप लोगों को प्रोवाइड कराया गया है। कॉशियसली ट्रेड करिएगा, लेवल्स पे आया है तभी बाय या सेल करिएगा। गाइस चार्ट्स की तरफ बढ़ते हैं और चार्ट्स पे देखते हैं कि कौन से STOCKS में हमें ट्रेड करना है। उससे पहले गाइस आप लोगों को मैं निफ्टी bank nifty के बारे में बता देता हूँ। अब आप लोग यहाँ देख सकते हैं कि ये मैंने सबसे पहले bank nifty का चार्ट ओपन करके रखा हुआ है। अब bank nifty का चार्ट क्या बता रहा है, ये सबसे ऊपर वाली जो ट्रेंड लाइन आप देख रहे हैं, ये ट्रेंड लाइन गाइस हमारी रेजिस्टेंस की है, ठीक है। रेजिस्टेंस की हमारी ये ट्रेंड लाइन है क्योंकि यहाँ पर सेलिंग देखने को मिलती है। अब कैसे आप देखिएगा, इसके ऊपर जाने की कोशिश करी, यहाँ पे दोबारा नीचे आ गया था, इस लेवल पे भी यहाँ पर ये नीचे आ गया था, एग्जैक्ट हमने इस लेवल से भी सेलिंग देखी थी और आज हमें भी इस लेवल का हाई मारा और उसके बाद हमें यहाँ पर भी सेलिंग आते हुए देखने को मिल गई है। यहाँ पर आप देख रहे हैं, यहाँ से हमने एक दोबारा डाउनफॉल देख लिया। ये जो लेवल निकल के आ रहा है गाइस वो आ रहा है अराउंड, मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ, 20150 का। 20150 का एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है। अगर इसके ऊपर हम देखते हैं, अगर इसके ऊपर ये मार्केट निकल जाती है और क्लोज कर जाती है गाइस, एक रिवर्सल आ चुका है और वहां से जो हम टारगेट एक्सपेक्ट कर सकते हैं वो 21,500 के भी एक्सपेक्ट कर सकते हैं, यानी कि 1500 रुपए की मूवमेंट भी वो दे सकता है अगर वो 20,150 के ऊपर क्लोज कर जाता है तो। अब गाइस दूसरी चीज अगर मैं आपको बताऊं तो आप देख सकते हैं ये यहाँ पर एक रेजिस्टेंस था पहले और आज हमने गैप अप ओपनिंग होते हुए देखी, ये देख रहे हैं गैप अप, और यहाँ तक ये पर्टिकुलर स्टॉक चला गया, ऊपर चला गया। अब क्या हो सकता है मैं आप लोगों को जूम करके दिखाता हूँ, यहाँ पर आप देखिएगा जी गाइस, अब मैं आपको जूम करके दिखा चुका हूँ। अब आप लोगों को यहाँ पर क्या देखना है, यहाँ पर आपको देखना है कि अभी मार्केट क्या करेगी। अभी मार्केट शायद इस रेंज के अंदर चलेगी, ये देख रहे हैं एक स्ट्रॉन्ग अप मूव आई, ये स्ट्रॉन्ग कैंडल एक घंटे में आई शुरुआत के 9:15 से लेकर 10:15 तक, उसी के अंदर हम लोग पूरे टाइम ट्रेड करते हुए देखिए हमने 5-6 कैंडल्स इसी के अंदर निकाल ली है। अब गाइस क्या हो सकता है, अगर इस पर्टिकुलर लाइन के ऊपर निकल जाता है जो कि लेवल है 20150 के ऊपर, तो हम लोग बाय बनाएंगे। अगर ये इस कैंडल के नीचे ट्रेड करने आ जाता है जो कि अराउंड इसका लेवल आ रहा है 19,700 का, तो हम लोग एक गाइस सेल बना सकते हैं। अब इसके नीचे जाएगा तो हमें टारगेट पता है, ये टारगेट है, ये देख रहे हैं ये जो गैप अप हुआ था ये वाला टारगेट है जो कि इस लेवल को लेकर आ सकता है 19,400 तक। ठीक है, अब आप लोगों को सेल करना है 19,700 के नीचे, टारगेट होगा 19,400, या फिर बाय करना है 20,150 के ऊपर। तो गाइस हमारा टारगेट हो सकता है 21,500 का। ट्रेंड रिवर्सल एक दिन में नहीं आएगा, ये नहीं कह रहा मैं, बट अब यहाँ पर ट्रेंड रिवर्स हो जाएगा, तो इसलिए हमें कॉशियसली ट्रेड करना होगा। कल की मार्केट को कोई भी अनएक्सपेक्टेड मूव आती है तो मार्केट पे ट्रेड मत करिएगा, कॉशियसली ही रहिएगा। गाइस जब हम नेक्स्ट स्टॉक की तरफ बढ़ते हैं तो नेक्स्ट हम सबसे पहले निफ्टी को आइडेंटिफाई कर लेते हैं कि निफ्टी क्या बता रही है। जी गाइस, तो आप निफ्टी में देखिएगा एक सिमिलर पैटर्न है, यहाँ पर आप देखिएगा, ये भी मैं आप लोगों को बता चुका हूँ बहुत पहले ही। ये देखिएगा यहाँ पर मार्केट थी इस लेवल पे, ये आप देख रहे हैं, ये देखिएगा ये जो मैं बॉक्स बना रहा हूँ ये था रेजिस्टेंस, ये, ये तीन बार रेजिस्टेंस था, यहाँ पर क्लोजिंग थी। मैंने आप लोगों को बोला था कि अगर ये 9600 के ऊपर निकलता है आज तो इसका जो टारगेट होगा वो ये लेवल होगा। और देखिए खुला ही एग्जैक्ट इसी लेवल पे जो कि लेवल था 97,050 का लेवल। तो हमारा टारगेट 150 पॉइंट का था, वो भी जाके अचीव हो गया था गाइस। तो हमें बहुत कॉशियसली अब इसमें ट्रेड करना पड़ेगा। अब गाइस दूसरी बात देखिएगा, ये इसका प्रीवियस हाई था, एग्जैक्ट ये प्रीवियस हाई था जो कि था 9900 का लेवल। उसके बाद से जो हमने एक गिरावट देखी थी, वो गिरावट फॉल जो आई थी वो 8700 तक लेकर चली गई थी, यानी कि हमने 1200 पॉइंट्स का एक डिक्लाइन देखा था इस लेवल से। ये देख रहे हैं एग्जैक्ट एक डिक्लाइन देखा था। अब यहाँ पर अब जब इस लेवल पे इसने ब्रेकआउट दिया था, गाइस ध्यान से सुनिएगा, ये समझने वाली बात है। अब आप देखिएगा ये रेजिस्टेंस था, ये रेजिस्टेंस है और ये रेजिस्टेंस है। अब जब इस रेजिस्टेंस के ऊपर यहाँ पर ये निकला तो हमने देखा एक गैप अप हुआ, ये देख रहे हैं गैप अप हुआ, एग्जैक्ट इस लेवल तक आया। इस लेवल तक आने के बाद हमने अगले दिन एक ह्यूज गैप डाउन ओपनिंग देखी, ये देख रहे हैं। अब सिमिलर पैटर्न हुआ यहाँ पे, ये रेजिस्टेंस था, ये गैप अप आया, एक मूवमेंट आई, एग्जैक्ट अपने प्रीवियस रेजिस्टेंस तक आया और अब हो सकता है कि कल शायद एक दोबारा गैप डाउन ओपनिंग आने को दिख सकती है अगर ये इस पर्टिकुलर पैटर्न को फॉलो करता है तो। देख रहे हैं मैं गाइस आप लोगों को वही बता रहा हूँ जो चार्ट्स पीछे हमें बता रहा था, पीछे भी बिल्कुल सिमिलर था कि इसके ऊपर गया, आज गया और ब्रेक गैप अप हुआ, यहाँ तक गया, ये इसके ऊपर आज गया, गैप अप हुआ, इस यहाँ तक गया, एग्जैक्ट उसी लेवल तक गया। अगले दिन हमने एक बहुत ज़्यादा गैप डाउन ओपनिंग देखी। अब कल अगर एक गैप डाउन ओपनिंग होती है तो आप शॉर्ट कर सकते हैं इसको भी, और यहाँ तक के लिए मैं एक टारगेट लेकर चलता हूँ जो कि 95,080 का लेवल है। यहाँ तक भी ये जा सकता है, पर बीच में हर्डल्स है, ये जो आपको हर्डल्स दिख रहे हैं यहाँ पर भी ये रुक सकता है। तो Telegram Channel पे एग्जैक्ट टारगेट और stop loss आपको सुबह 9 बजने से पहले पहले आप लोगों को आपके Telegram Channel पे प्रोवाइड हो जाएंगे और आप लोग ट्रेड कर सकते हैं। ठीक है गाइस, अब हम लोग STOCKS की स्टडी कर लेते हैं थोड़ी बहुत। तो STOCKS में सबसे पहला है गाइस HDFC LIFE। ठीक है गाइस, HDFC LIFE stock है, इसका मैं डेली चार्ट ओपन करता हूँ और यहाँ पर आपको दिखाता हूँ। अब गाइस डेली चार्ट जब मैंने ओपन करा, ये देखिएगा, ये देखिए, अब डेली चार्ट जब मैंने ओपन करा तो आप देख सकते हैं कि ये एक रेजिस्टेंस, ये एक सपोर्ट था, यहाँ सपोर्ट था, यहाँ सपोर्ट था, और जब ये सपोर्ट की लाइन, ये देखिए मैंने लाइन को एक्सटेंड करा है, ट्रेंड लाइन को, ये मैंने एक्सटेंड कर दिया। अब आप देखिएगा इस पर्टिकुलर कैंडल ने इसको ब्रेक करा, ये नीचे गया, यहाँ तक आया, अब ये दोबारा ऊपर गया। अब आप देख रहे हैं ये दोबारा ऊपर गया। दोबारा ऊपर जाने के बाद हमने प्रीवियस डे को देखा था, यानी कि फ्राइडे को देखा था, क्या हुआ था, इस रेजिस्ट सपोर्ट लाइन के नीचे तोड़ने के बाद ऊपर जाने की कोशिश करी। मैं आपको अच्छे से समझाता हूँ। ये देखिए, ये सपोर्ट की लाइन है, सपोर्ट की लाइन के नीचे काम कर रहा था तो हमारे लिए सेल है। सपोर्ट इस लाइन के अगर ऊपर ट्रेड करना शुरू कर दे तो हमारे लिए बाय है। हमने देखा इस लेवल से, ये लेवल है अराउंड गाइस 460 का लेवल, 460 के लेवल से हमने देखा कि ये 520 तक चला गया, यानी कि इसने अराउंड 60 पॉइंट्स की अप मूव दे दी, 60 पॉइंट्स की अप मूव दी। उसके बाद हमने देखा ये वाली जो कैंडल बनाई है ना, इस तरीके की कैंडल, ये देख रहे हैं, इस कैंडल को कहते हैं हम गाइस इन्वर्टेड हैमर कैंडल। ये इन्वर्टेड हैमर है और ये अपने टॉप पे बनी है एक स्ट्रॉन्ग अप मूव के बाद, तो ये रिवर्सल का साइन है। और दूसरी बात आप देख रहे हैं ये दोबारा ट्रेंड लाइन के नीचे ही क्लोज हुआ और आज हमने देखा एक स्ट्रॉन्ग मूव आई गाइस, मार्केट में 2.5-3% की एक मूवमेंट आई है। उसके बाद भी एक अपना देखिए कितनी नीचे जाके बंद हुआ है, अपने एग्जैक्ट लो पे ही HDFC LIFE बंद हुआ है। तो कल अगर इसके नीचे निकलना शुरू करता है तो ये दोबारा अपने इस लेवल तक जा सकता है। तो इसके लिए भी टारगेट आप लोगों को मैंने बता दिए, स्टॉप लॉसेस बता दिए, नोट कर सकते हैं आप लोग। नेक्स्ट स्टॉक की तरफ बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट स्टॉक हमारा कौन सा था वो आप लोगों को दिखाते हैं, DLF।
जी गाइस, तो आप DLF को देखिएगा, DLF भी मैंने आप लोगों को बाय के लिए दिया है। यहाँ पर आप लोगों को देखना है, ये एक सपोर्टिंग राइजिंग ट्रेंड लाइन है, जहां पर यहाँ सपोर्ट मिला, यहाँ सपोर्ट मिला, ये देख रहे हैं। अब आप देखिएगा हुआ क्या, हुआ ये गाइस कि यहाँ पर एक डाउनफॉल आई। मैं आप लोगों को ना ब्लैक में दिखाता हूँ और थोड़ा सा ये इंक्रीज कर देता हूँ। ये एक डाउनफॉल आई, एक अपमूव आई यहाँ पे, और ये अपमूव आने के बाद आप देखते हैं इस लेवल पे हमें एक रिजेक्शन मिला। ये गाइस ये रिजेक्शन होता है, ये मार्केट ऊपर गई, यहाँ पर मार्केट कुछ नहीं कर पाई और क्लोज हो गई, ये ये रिजेक्शन आ गया। सो गाइस यहाँ रिजेक्शन मिला। अब मार्केट क्या करी, ये वाली मार्केट देखिए, मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए, ये देखिए मार्केट इस रिजेक्शन आया और उसके बाद इसी के अंदर ट्रेड कर रही थी। ये देख रहे हैं, यहाँ पर सेलिंग आ गई, इस लाइन पे सेलिंग आ गई, इस लाइन पे आया और दोबारा ऊपर चला गया। अब दोबारा ऊपर जाने के बाद आप देखिएगा ये क्या बता रहा है कि इसने जो आज का हाई लगाया है 158 का, वो एग्जैक्ट हाई इसने प्रीवियस भी लगाया था और वहां से एक दोबारा सेलिंग आ गई थी। ठीक है, ये गाइज आप समझ रहे हैं, ये वाला लाइन और ये वाली लाइन, और दोनों में देखिएगा ये रिजेक्शन देखने को मिल रहा है। अब मेरे को एक्सपेक्टेशन ये है, अब मेरे को एक्सपेक्टेशन क्या है, मेरे को लगता है कि यहाँ पर अब रिवर्स ट्रेंड को रिवर्स कर सकते हैं। अब अगर ये कल 153 के ऊपर होल्ड करना शुरू करती है, 153 के ऊपर, तो ये 158 या फिर 165 तक आराम से जा सकता है। ठीक है गाइस, अगर ये इसके नीचे जाती है, जो कि लेवल है 150 के नीचे, तो हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि वहां से एक डाउनफॉल आ सकती है। बट 150 के नीचे के चांसेस जो हैं वो गाइस 40% है, और जो मुझे ऊपर जाने के चांसेस अब तोड़ने के लग रहे हैं गाइस, एक बार जा चुका है, दो बार, तीन बार जा चुका है, ब्रेक कर चुका है। अब ब्रेक कर चुका है तो अब मुझे 60% चांसेस है कि ऊपर की तरफ जा सकता है, तो इसीलिए मैंने आप लोगों को बाय के लिए सलाह दी है। ठीक है गाइस, अब अगर हम नेक्स्ट स्टॉक की तरफ बढ़ते हैं तो नेक्स्ट स्टॉक है गाइस JSW STEEL. जी गाइस, आपको क्लियरली समझ में आ रहा होगा ये क्या बता रहा है। एक ये चैनल के अंदर काम कर रहा था, यहाँ सपोर्ट, यहाँ सपोर्ट, मल्टीपल सपोर्ट्स थे ये। ठीक है, ये मल्टी, यहाँ पर इसने फर्स्ट टाइम रेजिस्टेंस फेस करा, सेकंड टाइम रेजिस्टेंस फेस करा, थर्ड टाइम करा, ये फोर्थ टाइम करा, और आज इसने यहाँ पर ब्रेक कर दिया गैप अप ओपनिंग के साथ। अब गाइस गैप अप के साथ अगर ब्रेक करा है तो पॉजिटिव सिग्नल होता है पहली बात तो, और अगर ब्रेक करा है तो मैं एक्सपेक्ट करूंगा कि अगर ये 192 के आसपास अगर आता है तो एक दो बार दोबारा बाय बन सकता है। तो मेरे जो टारगेट्स आ रहे हैं वो 195 से लेके 200 के आसपास के आ रहे हैं। सो एक JSW STEEL को भी आप ऑब्जर्व करके चल सकते हैं, वॉच करके चल सकते हैं। नेक्स्ट स्टॉक आता है guys Bata India, same pattern है BATA INDIA पे भी।
या एक सेकेंड, या BATA INDIA पे भी सेम तरीके का पैटर्न है, बट इसने अभी तक ब्रेकआउट नहीं दिया है। ब्रेकआउट नहीं दिया कोई बात नहीं, मेरी एक्सपेक्टेशन है कि अब ये यहाँ से ब्रेकआउट दे देगा। ये वाले लेवल पे एक बार आया सेलिंग आई, इधर आया सेलिंग आई, इधर आया सेलिंग आई, अब एक स्ट्रॉन्ग मूवमेंट के साथ ऊपर गया है। एक देख रहे हैं आप यहाँ पर तेरह सौ रुपये से ये तेरह सौ अस्सी तक जा चुका है स्ट्रॉन्ग मूवमेंट के साथ, दो कैंडल के साथ। अब ये वाला जो लेवल है गाइस, ये लेवल जो है वो वीक हो चुका है। अब ये लेवल वीक हो चुका है, तो यहाँ पर अगर ये कल इस लेवल को ब्रेक करता है, यानी कि थर्टीन नाइन्टी को ब्रेक करता है, तो एक स्ट्रॉन्ग बाइंग आ सकती है। चौदह सौ लेवल, फोर्टीन हंड्रेड लेवल तो एक हम मान के चल सकते हैं, एक साइकोलॉजिकल लेवल है जो कि हंड्रेड्स में आता है। सो गाइस जीरो जीरो आता है उससे पहले, सो हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि यहाँ तक तो जा सकता है। तो दस पॉइंट भी बहुत अच्छे पॉइंट्स हैं, इसको भी हम वॉच करके चलेंगे। लास्ट स्टॉक जो मैंने आप लोगों को दिया था वो था TCS. इस पे गाइस एक फ्लैग एंड शेप पैटर्न का ब्रेकआउट हुआ है। यहाँ पर आप देखिएगा ये क्या बता रहा है, एक मूवमेंट आई, ऊपर गया, नीचे आया, ऊपर गया, ये इसने पोल बनाया, ये पोल है, ये देखिए एक फ्लैग, इस फ्लैग था, ये फ्लैग है, इसके अंदर काम कर रहा था। आज इसने यहाँ पर ब्रेकआउट दे दिया है जो कि थर्टी का लेवल है, टू जीरो थर्टी के लेवल के ऊपर ब्रेकआउट दे चुका है। कल थोड़ा सा रिट्रेस लेता है, टू थर्टी के आसपास आता है, या फिर अगर टू जीरो फाइव जीरो के ऊपर निकलता है तो भी बाय बना सकते हैं। जो मेरे टारगेट्स हैं वो इक्कीस सौ रुपये तक के हैं इस TCS के अंदर अंदर। अब गाइज मैंने आप लोगों को बताया निफ्टी बाय करके चलना है कब और शॉर्ट करके चलना है कब, bank nifty और निफ्टी दोनों बता दिए। मेरे जो चांसेस लग रहे हैं कि सिक्सटी परसेंट सेल ऑफ आ सकता है और फोर्टी परसेंट अब बाइंग आ सकती है। ठीक है गाइस, तो अब सेल ऑफ आ सकता है, सारे ब्रेकआउट STOCKS हैं या ब्रेकआउट देने वाले हैं, तो इन पे शायद एक रिवर्सल आ जाए, शायद वो परफॉर्म ना करे ये कल, तो कॉशियसली ट्रेड करना है इन लोगों को, सारे STOCKS को। और टेलीग्राम पे मैं आप लोगों को कल सपोर्ट जरूर करूंगा। ठीक है गाइस, सो इसी के साथ मैं वीडियो को वाइंड अप करता हूँ। वीडियो पसंद आई होगी तो गाइस लाइक का एम करते हैं थाउजेंड लाइक्स का। अगर आप ये थाउजेंड लाइक्स लेकर आते हैं तो मैं इस वीडियो को कंटिन्यू रखूंगा, सीरीज को कंटिन्यू रखूंगा, क्योंकि तभी मुझे पता चलेगा कि आप लोग मुझे सपोर्ट कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। कमेंट सेक्शन में कोई डाउट आ रहा है तो मेरे से पूछेगा, मैं आप लोगों के रिप्लाई करने का आंसर जरूर दूंगा। और गाइस इसी के साथ मैं इस वीडियो को वाइंड अप करता हूँ। सो मैं shivansh bhasin मिलता हूँ आपसे कल अगली वीडियो पे, साइनिंग ऑफ।